हेलो एवरीबॉडी, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब अच्छे होंगे और आप सभी की कृपा से हम भी अच्छे हैं। तो सबसे पहले आप सभी को स्वागत है हमारे YouTube channel Deepak Jha study masti पे और मैं हूं Deepak jha. तो दोस्तों आज हम आपको बताने वाले हैं साइंस से objective question और हमारा class जो होगा वो होगा टेंथ। तो सबसे पहले अभी तक इस चैनल को subscribe नहीं किए हैं तो सबसे पहले चैनल को कर लीजिएगा subscribe, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे क्वेश्चन हम देते रहते हैं, चाहे वो लॉन्ग क्वेश्चन हो चाहे objective question हो। तो चलिए दोस्तों आज का जो क्वेश्चन होगा वो क्वेश्चन होगा टेन objective question और टेन objective question आपको पता ही होगा, जो भी क्वेश्चन हम देते हैं सभी के सभी क्या होते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होते हैं जो आपके exam में आने की पूरी संभावना होती है। दोस्तों चलिए चलते हैं क्वेश्चन की दुनिया में। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन कहता है कि हाइड्रा में प्रजनन की विधि निम्नलिखित में से कौन है? जी हाँ, हाइड्रा में प्रजनन की विधि निम्नलिखित में से कौन है? हमारा ऑप्शन है फर्स्ट कायिक प्रबंधन, हमारा फर्स्ट ऑप्शन है कायिक प्रबंधन, दूसरा है बीजाणु समासंग और तीसरा ऑप्शन है मुकुलन और चौथा ऑप्शन है विखंडन। तो दोस्तों आपको पता होगा कि हाइड्रा में प्रजनन की जो विधि होती है वो मुकुलन द्वारा होती है। किसके द्वारा होती है? मुकुलन के द्वारा। तो आपका दोस्तों ऑप्शन होगा थ्री, ऑप्शन क्या होगा? थ्री, यानी कि ग मुकुलन। याद रखिएगा मुकुलन आपका सही होगा और आप इसी में टिक लगाइएगा, ठीक है। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। तो दोस्तों दूसरा क्वेश्चन है, पुष्प का कौन सा भाग परागकण बनाता है? जी हाँ, दूसरा है पुष्प का कौन सा भाग परागकण बनाता है। आपका ऑप्शन है फर्स्ट बाह्य दल, दूसरा है पंखुड़ी, तीसरा है पुंकेसर और चौथा होगा स्त्री केसर। जी हाँ, यानी मैं फिर से रिकॉल करता हूँ कि पुष्प का कौन सा भाग परागकण बनाता है, ठीक है। फर्स्ट ऑप्शन है बाह्य दल, दूसरा है पंखुड़ी, तीसरा है पुंकेसर और चौथा होगा स्त्री केसर। तो दोस्तों इसका जो आंसर होगा वो इसका आंसर होगा पुंकेसर, यानी ऑप्शन थ्री। क्या होगा? पुंकेसर, यानी ऑप्शन थ्री में आप टिक लगाइएगा, पुंकेसर इसका आंसर होगा, ठीक है। पुष्प का जो पुंकेसर भाग होता है वो परागकण बनाता है, ठीक है। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कहता है निम्न में से कौन मानव में मादा जनन तंत्र का भाग नहीं है? निम्न में से कौन मानव में मादा जनन तंत्र का भाग नहीं है? और आपका ऑप्शन जो है वो आपका ऑप्शन होगा फर्स्ट अंडाशय, दूसरा है गर्भाशय, तीसरा है शुक्रवाहिका और चौथा है डिंबवाहिनी। जी हाँ, फिर से रिकॉल करते हैं। फर्स्ट ऑप्शन है अंडाशय, दूसरा है गर्भाशय, तीसरा है शुक्रवाहिका और चौथा होगा डिंबवाहिनी। तो दोस्तों इसका जो आंसर होगा वो ऑप्शन होगा थ्री, यानी कि ग शुक्रवाहिका। क्या होगा? शुक्रवाहिका, इसमें आप टिक लगाइएगा, ठीक है। क्या होगा? शुक्रवाहिका, यानी कि शुक्रवाहिका जो है मानव में मादा जनन तंत्र का भाग नहीं होता है, ठीक है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट को देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या कहता है, आइए उसको देखते हैं। तो ने, दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है कि वंशागत नियमों का प्रतिपादन किसने किया? वंशागत नियमों का प्रतिपादन किसने किया? हमारा ऑप्शन है फर्स्ट है चार्ल्स डार्विन ने, दूसरा है रॉबर्ट हुक ने, तीसरा है जेसी बोस ने और चौथा होगा ग्रेगर जॉन मेंडल।
जी हाँ, चौथा क्या है? Gregor John Mendel. तो दोस्तों इसका जो आंसर होगा वो होगा ऑप्शन फोर, I mean ग, सॉरी यानी कि घ, ऑप्शन फोर होगा इसका आंसर, यानी कि घ, ग्रेगर जॉन मेंडल। जी हाँ, आप फोर में मारिएगा ठीक, ग्रेगर जॉन मेंडल जो थे वो वंशागत नियमों का प्रतिपादन किए थे। ठीक है, चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या कहता है दोस्तों? नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है कि स्त्रियों में लिंग गुणसूत्र का युग्म होता है। स्त्रियों में लिंग गुणसूत्र का युग्म होता है। तो आपको पता होगा कि स्त्री में जो लिंग गुणसूत्र का जो युग्म होता है वो होता क्या है? आपका ऑप्शन होगा फर्स्ट एक्स वाई, दूसरा होता है एक्स एक्स, तीसरा होता है वाई वाई और चौथा है ऑल ऑफ these. तो दोस्तों इसका आंसर जो होगा, ये इसका आंसर होगा कि स्त्री में जो गुणसूत्र का युग्म होता है वो होता है एक्स एक्स, यानी कि ऑप्शन टू होगा। क्या होगा? टू यानी कि ख, एक्स एक्स युग्म होता है स्त्री में गुणसूत्र। ठीक है, चलो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, आइए उसको देखते हैं। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है स्लाइड को सर्वप्रथम कंपाउंड माइक्रोस्कोप से देखा जाता है। स्लाइड को सर्वप्रथम कंपाउंड माइक्रोस्कोप से देखा जाता है। हमारा ऑप्शन है फाइव एक्स, दूसरा ऑप्शन है टेन एक्स, तीसरा ऑप्शन है ट्वेंटी फाइव एक्स और हमारा चौथा ऑप्शन है फोर्टी फाइव एक्स। चलिए दोस्तों दोबारा रिकॉल करते हैं। फर्स्ट ऑप्शन है फाइव एक्स, दूसरा है टेन एक्स, तीसरा है ट्वेंटी फाइव एक्स और चौथा है फोर्टी फाइव एक्स। ठीक है दोस्तों, इसका आंसर जो होगा वो होगा ऑप्शन टू यानी कि ख, टेन एक्स। क्या होगा? टेन एक्स, यानी स्लाइड को सर्वप्रथम कंपाउंड माइक्रोस्कोप जो देखा जाता है वो टेन एक्स। क्या होगा? टेन एक्स। ठीक है, चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है कि दो तंत्रिका कोशिका के मध्य खाली स्थान को कहते हैं। दो तंत्रिका, दो तंत्रिका कोशिका के मध्य खाली स्थान को कहते हैं। क्या कहते हैं? द्रुमिका, द्रुमिका कहते हैं या सिनेप्स कहते हैं, एक्सॉन कहते हैं या आवेग कहते हैं। तुम्हारा जो फर्स्ट ऑप्शन है वो है द्रुमिका, दूसरा है सिनेप्स, तीसरा है एक्सॉन और चौथा होगा आवेग। तो दोस्तों इसका आंसर जो होगा वो होगा ऑप्शन टू सिनेप्स। क्या होगा? सिनेप्स। आप इसमें टिक लगाइएगा। ठीक है, क्या होगा? सिनेप्स, यानी दो तंत्रिका कोशिका के मध्य खाली स्थान को हम सिनेप्स कहते हैं। ठीक है, तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्न में कौन आहार श्रृंखला का निर्माण करता है? निम्न में कौन आहार श्रृंखला का निर्माण करता है? फर्स्ट ऑप्शन है घास, गेहूं तथा आम। दूसरा ऑप्शन है घास, बकरी तथा मानव। तीसरा ऑप्शन है बकरी, गाय तथा हाथी और चौथा ऑप्शन है घास, बकरी तथा मछली। तो दोस्तों इसका जो आंसर होगा वो होगा ऑप्शन टू ऑप्शन टू यही इसका आंसर होगा, यानी कि ख, घास बकरी तथा मानव आहार श्रृंखला का निर्माण करता है। घास गेहूं तथा आम नहीं करेगा, घास बकरी तथा मछली भी नहीं करेगा, बकरी गाय तथा हाथी भी नहीं करेगा, लेकिन घास बकरी तथा मानव जरूर आहार श्रृंखला का निर्माण करेगा। इसलिए ऑप्शन टू यानी कि ख, घास बकरी तथा मानव होगा। ठीक है दोस्तों, तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, आइए उस क्वेश्चन को देखते हैं। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमारा है वो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मस्तिष्क का कौन सा भाग शरीर की स्थिति तथा संतुलन का अनुरक्षण करता है। जी हाँ, दोबारा रिकॉल करते हैं, आइए सुनिए उस क्वेश्चन को। मस्तिष्क का कौन सा भाग शरीर की स्थिति तथा संतुलन का अनुरक्षण करता है? फर्स्ट ऑप्शन है अग्र मस्तिष्क, दूसरा है मध्य मस्तिष्क, तीसरा है अनुमस्तिष्क और चौथा होगा इनमें से सभी। तो दोस्तों इसका जो आंसर होगा वो होगा थ्री, अनुमस्तिष्क। क्या होगा? अनुमस्तिष्क इसका सही आंसर है। यानी मस्तिष्क का अनुमस्तिष्क जो भाग है वो शरीर की स्थिति तथा संतुलन का अनुरक्षण करता है, वो करता है अनुमस्तिष्क। ठीक है, तो दोस्तों देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, आइए उस नेक्स्ट क्वेश्चन को हम देखते हैं। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है कि पादप हार्मोन साइटोकाइनिन सहायक है। पादप हार्मोन साइटोकाइनिन सहायक है। फर्स्ट ऑप्शन है प्ररोह के अग्रभाग की लंबाई में वृद्धि के लिए, दूसरा ऑप्शन है तने की वृद्धि के लिए, तीसरा ऑप्शन है पादप का प्रकाश की ओर मुड़ने के लिए और चौथा ऑप्शन है इनमें से सभी। तो दोस्तों इसका जो आंसर होगा वो होगा तने की वृद्धि के लिए, यानी ऑप्शन टू, यानी ऑप्शन ख जो इसका होगा वो होगा तने की वृद्धि के लिए पादप हार्मोन साइटोकाइनिन सहायक है। किसके लिए? तने के वृद्धि के लिए। तो दोस्तों हम आपको जो भी क्वेश्चन बताए हैं वो सभी के सभी क्वेश्चन क्या है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, जिसकी तैयारी अगर आप कर लेते हैं तो आपके exam में जो पूछे जाएंगे वो क्वेश्चन इस क्वेश्चन में से भी हो सकते हैं। तो दोस्तों सबसे बड़ी बात कि इस video को आप देखें और आप कुछ ना कुछ ज़रूर सीखे होंगे। अगर ये आपको अच्छा लगा होगा तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और दोस्तों में शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। और अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा ताकि आपकी पढ़ाई जो हो वो पूरी हो सके। तो दोस्तों इस video में इतना ही, मिलेंगे नए video में नए टॉपिक के साथ और नए क्वेश्चंस के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, गुड बाय, जय हिंद, जय भारत।